के गाइज वेलकम पैक टू दे चैनल होप यू गाइज वेल और देखके आप लोगों को पता चली गया होगा कि आज का दिन कितना है श्वेशल हम लोगों के लिए जी हाँ बिल्कुल हम लोग लेने वाले हैं डिलेवरी हम हमारे अफजाडस वर्जन 3.0 की अभी 10 बजे हैं देख सकते हैं आप मोबाइल समें फिर 17 बजे हैं और डिलेवरी हमें सब गाड़ी की टेस्ट ट्राइब ली थे देन मुझे यामा की मुलनेस और इंजन रिफाइनमेंट काफी अच्छा लगा तो मैंने डिसाइड किया कि मैं यामा अफजड ही लूँगा तो चलो चलते है लेने के लिए हमारा प्लेक टाइगर है लेने के लिए लूँगा तो चलते है लेने के लिए हमारा प्लेक टाइब लूँगा तो चलते है और सेश बार प्लेक टाइब लूँगा तो चलते है वो लाइट गाइस को आगे हमारे पास हमारा ब्लेक टाइगर और इस गाड़ी को चलाने में जो मज़ा आता ना गाइस इस सेग्मेंट किसी और बाइप में आप लोगों को नहीं मिलेगा इसका हैंडलिंग इतनी लाइट ओ माई गोड मेरे गजन के पास है पलसर अपाचे दोनों गाड़ी मेरे कजन के पास है वो दोनों गाड़ी में खूब चलाई यह लेकिन उनकी हैंडलिंग बहुत हार्ड है और इसके बहुत स्मूद है नो डाउट उनका पावर ज्यादा है यह 12.4 HP पावर डिलेवर करती है इसका तोर्क है 13.6 Nm और इस गाड़ी को चलने में जो कॉंफिडेंस मिलता नो किसी और बाइक में आप लोगों को नहीं मिलता इंजन पे बेट गाड़ी पे बेटने के बाद आप लोगों इतना स्मूद लगेगा इतनी अच्छी बाइक कि आप लोगों को इस गाड़ी को छोड़ने का मनी नहीं करेंगा अगर आपके नियर बाई कोई शोरूम है तो आप वहाँ पे जाके इसके पेस्व जरूर लेना और गाई इसका मैं आप लोगों को दिखा देता हूं एक जोस्ट भी सुनाता हूं इसका स्पीडोमेटर लेकिन उसके बाद भी सब कुछ बिल्कुल क्लियर दिख रहा है और बस इसमें एक ही कमी लेगी इसमें गियर सिष्टम ओर दे देना चाहिए था फस सेगें थार फॉर फाइफ जिससे अपने को पता चाहिए था गाड़ी कौन से गेर में एक बार इसका होर नोर दिखा दे देख लीजिए कितना चोड़ा है बिल्कुल मस कलर एकदम से इस सेगमेंट के और किसी बाइक में इतना चोड़ा टाइर नहीं हाता है यह फ्रंट वील अगर आपके मन में इस गाड़ी या इस वीडियो से लेल्टिव कोई भी क्यूश्चन है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में जाके पूछ सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक करना ना भोले और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैन मिलते हैं अगले वीडियो में